हाय बच्चों and welcome back to ExploreInteresting। तो यार लास्ट वीडियो में हमने जाना कि लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है और उसकी वजह से, उसकी हेल्प से अपन ने एक रॉड या एक वायर से आर दूरी पे Electric Field कितनी होगी ये निकालना अपन ने सीखा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा अपना लास्ट वाला वीडियो आप जरूर से देखो। तो इस वीडियो में अपन Electric Field due to arc निकालेंगे और इसके बढ़िया बढ़िया दो क्वेश्चंस करेंगे जिससे हमको इस कॉन्सेप्ट को कैसे लगाना है मल्टीपल आर्क्स के केस में या सिंगल arc के केस में, ये निकालना हम सीखेंगे। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं Electric Field due to arc. तो सबसे पहले सपोज अपने को एक arc दिया है इस तरीके से, तो ये जो arc है ये बेसिकली एक सर्कल का पार्ट होगा, एक सर्कल होगा, उसका एक छोटू सा पार्ट ये होगा, ठीक है। और उस arc के बीचों बीच से हम एक लाइन ऑफ सिमेट्री खींच सकते हैं, जिसके इस तरफ जैसा डायग्राम है इस तरफ भी वैसा ही डायग्राम है। तो ये वाली लाइन अपनी लाइन ऑफ सिमेट्री कहलाती है सबसे पहली चीज। तो इसमें आप हमेशा ध्यान रखना एक लाइन ऑफ सिमेट्री होगी, ठीक है। और जो Electric Field होगी ना वो इस लाइन ऑफ सिमेट्री के अबाउट ही आने वाली है, अभी देखेंगे आगे, ठीक है। तो लाइन ऑफ सिमेट्री सबसे पहले एक चीज अपन को ध्यान रखनी है। अब सपोज ये arc सेंटर पे जो भी एंगल सबटेंड कर रहा है वो अपन को दे रखा होगा ये वाला एंगल। तो इस एंगल को सपोज थोड़ी देर के लिए अपन बोल देते हैं ये पूरा एंगल है कुछ अल्फा, ठीक है। इस पूरे एंगल को अपन अल्फा बोल रहे हैं। अब अपन को ये सोचना है कि ये जो arc है ये छोटे छोटे चार्जेस से मिलके बना है लीनियर चार्ज डेंसिटी के हिसाब से, और वो छोटे छोटे चार्जेस सारे यहाँ पे Electric Field पैदा कर रहे होंगे, और उन सारे इलेक्ट्रिक फील्ड्स का जो भी रिजल्टेंट आएगा वही रिजल्टेंट हम निकालना आज सीखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अपन को ये अज्यूम करना है कि छोटू सा एक एलिमेंट अपन को लेना पड़ेगा, राइट। तो सपोज इस पे हम एक छोटू सा एलिमेंट लेंगे और इस छोटू से एलिमेंट की जो लंबाई होगी वो कुछ डीएल लेंथ की होगी, और इस छोटू से एलिमेंट में छोटू सा चार्ज होगा dq, ठीक। अब इस छोटू से चार्ज की वजह से अपन को पता लगाना है कि यहाँ पे Electric Field कितनी होगी, तो उसके लिए थोड़ा सा अपन कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप नोटिस करो कि यहाँ पे एक छोटू सा एंगल डी थीटा भी एलिमेंट बना रहा होगा, ठीक है। तो बेसिकली हमने अभी तक क्या किया, एक छोटू सा एलिमेंट लिया जिसकी लंबाई डीएल है, जिसमें छोटू सा चार्ज dq है, और वो इस सेंटर पे छोटू सा एंगल डी थीटा सबटेंड कर रहा है। तो अपन को पता है अगर ये छोटू सा चार्ज एकदम पॉइंट चार्ज जैसा है तो इसकी वजह से पी पॉइंट पे Electric Field कुछ इस डायरेक्शन में आएगी एक पॉइंट चार्ज की वजह से, राइट। और Electric Field due to point charge अपन लिखते हैं के क्यू बाय आर स्क्वायर, तो उसको यहाँ पे लिखने का अपन कोशिश करेंगे, ठीक है। तो मैंने क्या किया, इस ब्लू लाइन से इस छोटू से चार्ज की वजह से जो छोटू सी Electric Field आएगी उसको मैंने बनाया, ठीक है। तो इस, इस Electric Field को अपन कुछ एक डीई नाम देते हैं, तो ये छोटू सी Electric Field डीई हो जाएगी, ठीक है। तो अब अपन ये सोचते हैं इस छोटू से चार्ज की वजह से यहाँ पे Electric Field कुछ एक डीई आएगी, ठीक है। और ये डीई Electric Field जो होगी, मान लेते हैं यहाँ से एक एंगल थीटा पे आएगी। तो अपने पास ये सिचुएशन आ गई कि ये एंगल अगर थीटा होगा तो ये एंगल भी थीटा हो जाएगा, और इस एंगल के थ्रू हम बता सकते हैं कि इस डीई Electric Field के दो कंपोनेंट्स अपन तोड़ सकते हैं, किसी वेक्टर के अपन दो कंपोनेंट तोड़ सकते हैं। तो एक कंपोनेंट इसका इधर आ जाएगा जिसको अपन बोल देंगे जिसके साथ एंगल उसके साथ कॉस, तो ये बन जाएगा डीई कॉस थीटा, और ये कंपोनेंट यहाँ आएगा that will be DE sine theta, ठीक है। अब अपन को ये सोचना है कि जैसे ये चार्ज डी क्यू था उसकी वजह से डी ई आया, उसका एक जुड़वा भाई यहाँ भी होगा डी क्यू, उसकी वजह से Electric Field यहाँ आएगी डी ई। और इसके बाद अपन ये भी सोच सकते हैं कि सिमेट्री से बोल सकते हैं ये एंगल भी थीटा, तो ये एंगल भी थीटा, तो अपन बोल सकते हैं फिर से ये भी डी ई कॉस थीटा और ये भी डी ई साइन थीटा बन जाएगा, राइट। और आप देखो कि ये वाला और ये वाला सेम होने की वजह से कैंसिल आउट हो जाएँगे। तो अपन सिमेट्री का इस्तेमाल करके ये बता सकते हैं कि इस arc का जो भी Electric Field होगा वो अल्टीमेटली इस डायरेक्शन में ही आएगा और वो इन सब का समेशन होगा, राइट। तो इस वाले को अपन को कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी क्योंकि वो कैंसिल आउट हो रहा होगा अल्टीमेटली। तो सिर्फ इससे अपन को कैलकुलेट करके आंसर मिल जाएगा कि arc की वजह से Electric Field कितनी होगी। तो चलो देखते हैं इसको कैसे कैलकुलेट अपन करेंगे, ठीक है भैया। तो हमने लीनियर चार्ज डेंसिटी में ये सीखा था कि जो लैम्डा होता है उसको अपन चार्ज डेंसिटी बोलते हैं कि कितना चार्ज कितनी लेंथ में डिस्ट्रीब्यूटेड है, राइट। और इस arc का भी चार्ज डेंसिटी सपोज अपन को लैम्डा दे रखा है, ठीक है। तो अपन को ये लैम्डा दिया है और सपोज इस arc का ये वाला जो डिस्टेंस है ये एक रेडियस आर अपन को दे रखा है। तो अब अपन निकालना चाहते हैं कि Electric Field इस छोटू से डी क्यू चार्ज की वजह से कितना होगा। तो अपन को पता है एक पॉइंट चार्ज की वजह से Electric Field होती है के क्यू बाय आर स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे अपन लिखेंगे के, इसका चार्ज डी क्यू अपॉन ये वाली दूरी का स्क्वायर, और ये दूरी तो अपनी रेडियस ही है, तो अपना सिंपली डी ई का वैल्यू आ जाएगा के डी क्यू अपॉन आर का स्क्वायर। अब अपन को डी क्यू लिखना है, तो आप नोटिस करो डी क्यू को आप क्या लिख सकते हो, लैम्डा इंटू डी एल, इस डी एल को आप ऊपर को दो तो मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो अपन लिख देंगे डी ई बराबर के lambda D L upon R square, ठीक है। अब अपन को एक चीज पता है कि अगर अपने पास एक डंडी है, ठीक है, उसकी लेंथ आर है और उसको अपन ने कुछ एंगल थीटा घुमा दिया तो वो ये डंडी यहाँ पे आ गई, ये एंगल थीटा होगा। इसके बाद ये जो arc बनेगा इसको अपन बोलते हैं arc लेंथ एल, ठीक है, इसकी लंबाई होती है एल। तो अपन बोल सकते हैं थीटा बराबर एल बाई आर, है ना, arc लेंथ अपॉन रेडियस ही प्लेन एंगल होता है, ऐसे प्लेन एंगल को अपन डिफाइन करते हैं। इसी तरीके से आप सोचो अगर ये वाला छोटू सा arc लेंथ अपना डीएल होगा, ये छोटू सा एंगल अपना डी थीटा होगा, तो यहाँ पे अपन लिख सकते हैं डी थीटा बराबर डीएल अपॉन रेडियस, है ना। तो अपन एक चीज छोटी सी ये भी लिख सकते हैं कि डीएल अपॉन रेडियस, रेडियस को कैपिटल आर बराबर डी थीटा। तो यहाँ से आप देखो डी थीटा इंटू आर बराबर डीएल अपन लिख सकते हैं ना, तो इस डीएल की वैल्यू को यहाँ ऊपर सब्स्टिट्यूट अपन करेंगे तो अपन को डी मिल जाएगा के lambda R D theta upon R square. अब देखो एक आर से एक आर कैंसिल आउट हो जाएगा तो अपन को डी मिल जाएगा के lambda by R into D theta, ठीक है, ये अपना डी ई आ गया। अब आप नोटिस करना अपन को निकालना क्या है, मैंने बताया था आपको डी कॉस थीटा ही निकालना है, डी साइन थीटा तो यहाँ हॉरिजॉन्टल वाले सारे कैंसिल आउट हो जाएँगे। तो यहाँ से आप देखोगे कि जो नेट Electric Field होगा वो डी ई कॉस थीटा की वजह से ही होगा। तो बेसिकली ई नेट जो आएगा वो इधर आएगा और उसकी वैल्यू होगी integration of D cos theta, ठीक है। तो चलो इसको निकाल लेते हैं फटाफट। तो जो भी नेट Electric Field आएगा उसका एक्सप्रेशन बनेगा डी कॉस थीटा, है ना। और डी की वैल्यू आप लिख सकते हो K lambda by R into D theta, ये वाला। और ये जो कॉस थीटा था उसको अपन ने ऐसे करके लिख दिया, तो ये अपना ई नेट बनेगा। अब इसमें अपन को एक चीज नोटिस करनी है कि इंटीग्रेशन की लिमिट्स क्या होगी, राइट। तो उसको एक बार फटाफट देख लेते हैं। तो इस डायग्राम से आप नोटिस करोगे कि अगर ये टोटल एंगल अपन ने अल्फा बोला था, ठीक है, तो ये अपना रेफरेंस था, ओरिजिन था बेसिकली। इसके इधर अपन ने थीटा एंगल माना था, तो ये वाली डायरेक्शन अपनी पॉजिटिव होगी, वेयर इसके अपोजिट वाली डायरेक्शन अपनी नेगेटिव होगी। सबसे पहले ये तो पकड़ो आप, है ना। उसके बाद अगर ये जीरो है तो इस वाले को अपन प्लस अल्फा बाय टू बोल सकते हैं और इस साइड वाले को अपन माइनस अल्फा बाय टू करके बोल सकते हैं। तो यहाँ से आप देखोगे कि ये वाला एंगल यहाँ से इतना, ये हो जाएगा माइनस अल्फा बाय टू से लेके इधर वाला एंगल हो जाएगा अपना प्लस अल्फा बाय टू। तो अपनी जो इंटीग्रेशन की लिमिट लगेगी वो माइनस अल्फा बाय टू से लेके प्लस अल्फा बाय टू में लगेगी। तो यहाँ पे अपन फटाफट लिमिट्स लगा लेते हैं, माइनस अल्फा बाय टू से लेके प्लस अल्फा बाय टू, ठीक है। अल्फा अपने को क्वेश्चन में गिवन रहता है थर्टी डिग्री, सिक्सटी डिग्री, नाइनटी, इस तरीके से। तो अपना एक्सप्रेशन क्या बनेगा, के लैम्डा बाई आर. अच्छा ये तो कांस्टेंट है तो ये कांस्टेंट के बाहर आ जाएगा। अब इंटीग्रेशन करना है कॉस थीटा डी थीटा का, जिसमें जो अपनी लिमिट्स होगी वो लगेगी माइनस अल्फा बाई टू से प्लस अल्फा बाई टू, ठीक है। यही अपना ई नेट आने वाला है। तो यहाँ से आप नोटिस करोगे ये बनेगा के लैम्डा बाई आर और कॉस थीटा का इंटीग्रेशन क्या होता है बच्चों, साइन थीटा। और इसमें आप लिमिट्स लगा देना माइनस अल्फा बाई टू से लेके प्लस अल्फा बाई टू तक, है ना। तो अपना ई नेट का एक्सप्रेशन क्या बन जाएगा, ई नेट बराबर K lambda by R into sine alpha by two upper limit minus lower limit में आप डालोगे sine of minus alpha by two. अच्छा अपन को ये पता है sine of minus theta is minus sine theta, तो बेसिकली ये वाला माइनस साइन जो है ये निकल के बाहर आ जाएगा और इसके साथ जोड़ के वो प्लस बन जाएगा। तो अपने को मिलेगा K lambda by R sine alpha by two plus sine alpha by two. तो जो अपना अल्टीमेट एक्सप्रेशन बनेगा वो बनेगा ई नेट बराबर two K lambda by R into sine alpha by two. तो ये अपना फाइनल एक्सप्रेशन है। अब इसमें अपन को सबसे इंपॉर्टेंट बात जो ध्यान रखनी है वो ये है कि जो अल्फा है वो वो एंगल है जो ये arc अपने सेंटर पे सबटेंड कर रहा है, ये वाला, ये पूरा एंगल अल्फा है। हमें इस एक्सप्रेशन में यहाँ पे उस एंगल का हाफ रखना है, ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है। फटाफट इसके एक दो बढ़िया बढ़िया सवाल देखते हैं तो इससे आपको इस कॉन्सेप्ट में प्रॉपर ग्रिप बन जाएगी, ठीक है। तो पहला एग्जाम्पल ये रहा। तो इस सवाल में अपन से पूछा है कि हमारे पास एक क्वार्टर सर्कल है, बोले तो पूरे सर्कल का वन फोर्थ पार्ट, ठीक है, और उसकी वजह से इस ओरिजिन पे Electric Field पूछा है। तो सबसे पहले याद करो लाइन ऑफ सिमेट्री अपन को बनानी है। तो लाइन ऑफ सिमेट्री आप देखोगे यहाँ से 45 डिग्रीज पे बनेगा, ठीक है, क्योंकि ये पूरा 90 है तो ये आधा 45 और ये आधा 45, राइट। तो लाइन ऑफ सिमेट्री इसके बीचों बीच से बनेगी, ये बात अपन को सबसे पहले ध्यान रखनी है। अच्छा, Electric Field भी इधर ही आने वाली है क्योंकि इस डायरेक्शन वाली तो कैंसिल आउट हो जाएगी, राइट। तो सबसे पहले अपन को जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला क्या है, ई नेट बराबर two K lambda by R sine alpha by two. अब यहाँ पे अल्फा क्या है? अल्फा ये वाला एंगल है जो ये पूरा arc अपने सेंटर पे सबटेंड करता है। अब आप देखोगे अल्फा तो 90 डिग्री है, 90 का आधा 45, तो यहाँ पे 90 बाई टू आप रखना, ठीक है। तो अपना ई नेट का जो वैल्यू आएगा, E net will be two K lambda by R sine 90 degree upon two. तो अपने को ई नेट मिल जाएगा two K lambda by R. अच्छा, साइन 45 होता है वन बाई रूट टू, तो ये आ जाएगा वन बाई रूट टू। अच्छा, अपन क्या कर सकते हैं, इस रूट टू से इस टू के अंदर में एक रूट टू बैठा उसको कैंसिल कर देंगे, तो अपना आंसर जो फाइनल बनेगा वो बनेगा root two K lambda by R. तो अपने को जो नेट Electric Field मिलेगी ना वो इस डायरेक्शन में आएगी और वो यहाँ से 45 डिग्री बना रही होगी। कैसे? क्योंकि ये एंगल 45 है तो ये भी एंगल 45 हो जाएगा, तो ये वाला भी 45, तो नेट Electric Field यहाँ 45 डिग्री पे आएगा। क्या आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो कि इसको आई कैप और जे कैप में कैसे करके अपन लिख के बता सकते हैं? चलो फटाफट एक आखिरी बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन करते हैं, इससे अपने को इस कॉन्सेप्ट में और बढ़िया अंडरस्टैंडिंग बन जाएगी, ठीक है। तो इस सवाल में अपन को दिया है कि एक सेमी सर्कुलर arc ये है और एक सेमी सर्कुलर arc ये है, बेसिकली दो आधी आधी रिंग्स टाइप का कुछ दिया है और हमसे पूछा है सेंटर पे Electric Field बताओ। तो इस सेमी सर्कुलर arc की वजह से Electric Field आएगी नीचे और इस सेमी सर्कल की वजह से Electric Field आएगी ऊपर। तो अपन देखते हैं इन दोनों का नेट कितना आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसको ऊपर वाले को रिंग नंबर वन बोल देता हूँ, सेमी सर्कुलर रिंग वन, और नीचे वाले को रिंग टू बोल देता हूँ। सबसे पहले अपन निकालेंगे कि ऊपर वाली सेमी सर्कुलर रिंग की वजह से कितनी Electric Field नीचे आएगी, उसको सपोज मैंने ई वन बोला। अच्छा, electric field due to arc का फॉर्मूला है two K lambda by R sine alpha by two, ठीक है। तो electric field due to upper वाला पार्ट वो हो जाएगा टू के, अच्छा ऊपर वाले का लेमडा आप देखो टू लेमडा है, तो यहाँ पे डाल दो two lambda, two K lambda by R, R कितना इसका टू आर है, तो नीचे आप डालोगे टू आर, मल्टीप्लाई में आप लिखोगे साइन, अच्छा ये एंगल जो है ये तो 180 डिग्री है, है ना, सेमी सर्कल जो होता है वो सेंटर पे 180 डिग्री सबटेंड करता है, तो अंदर आएगा साइन 180 बाय टू। तो अपना कम ई वन की वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी भाई, टू से टू कटा तो ये बनेगा two K lambda by R और ये बनेगा साइन 90, और साइन 90 की वैल्यू तो वन होती है तो यहाँ पे वन आ जाएगा, राइट। अच्छा अब ई टू निकाल लेते हैं। तो ई टू निकालने के लिए अपन सोच सकते हैं नीचे वाले सेमी सर्कल वाले की वजह से ऊपर Electric Field आएगी कुछ ई टू, तो ई टू की वैल्यू अपन निकाल सकते हैं टू के लेमडा, अच्छा नीचे वाले का लेमडा तो लेमडा ही है और आर की वैल्यू आर ही है, तो हम लिखेंगे two K lambda by R into sine, again आप देखोगे ये भी तो यहाँ 180 डिग्री बना रहा है, तो 180 बाई टू लिख दोगे, साइन 180 बाई टू, तो ये अपना क्या बन जाएगा, देखो साइन 90 तो बन जाएगा तो 1 बन जाएगा, और ई टू आएगी two K lambda by R. तो अब अगर आप नोटिस करोगे तो ई वन भी two K lambda by R, E two भी two K lambda by R, मतलब ये दोनों ही Electric Field कैंसिल आउट हो जाएगी क्योंकि ये बराबर है और अपोजिट डायरेक्शंस में है। तो ओ पे अपन बोलेंगे ई नेट जो निकल के आएगा, E net at O will come out to be zero.
तो इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा E net will be zero. तो आई होप इस वीडियो से आपको electric field due to arc completely समझ में आया होगा। एंड फिर मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। टिल देन बढ़िया से पढ़ाई करते रहो and take care, bye bye.